अगर आप भी मुंह के रोगों से परेशान हैं दोस्तों, जैसे किसी के मसूड़े फूल जाते हैं, किसी के मुंह में छाले हमेशा बने रहते हैं और किसी किसी को दांतों में ओल हो जाते हैं, कैविटी हो जाती है, प्लार्क जमा हो जाता है और फिर धीरे धीरे करके दांत जो है कमज़ोर होने लगते हैं और दुखने लगते हैं। आगे चल के ये समस्या बहुत ज़्यादा हो जाती है अगर आप शुरुआत में ध्यान नहीं देते हैं। तो आज मैं आपके साथ दो घरेलू नुस्खे शेयर करने वाली हूँ, जिनको आजमा कर आप अपने दांतों को हमेशा स्वस्थ और साफ सुथरे रख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको दो नुस्खे बताने वाली हूँ। दोनों ही नुस्खे ऐसे हैं दोस्तों कि आपको एक एक चीज़ के साथ में ये आजमाने हैं। ये चीज़ें आपके घर में हमेशा मौजूद रहती हैं तो आप आसानी से कर सकते हो और बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद नुस्खे आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। अगर किसी को समस्या है तो भी आजमा सकते हो। और अगर आप अपने दांतों को, मसूड़ों को हमेशा स्वस्थ रखना चाहते हैं, दांतों को मजबूत रखना चाहते हैं, तो भी आप ये नुस्खा आजमा सकते हो। पहले नुस्खे के लिए हमने यहाँ पे लिया है लहसुन। दोस्तों लहसुन सभी के घर में मिलने वाली बिल्कुल आसान सी सामग्री है, रोजाना घरों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो आपको जो है ना एक बार में सिर्फ इसका एक जो लेना है, बहुत ज़्यादा लहसुन नहीं चाहिए। आप जो है इस नुस्खे को अगर आपके दांतों में कोई दिक्कत नहीं है तो सप्ताह में तीन बार कर सकते हो। अगर आपको दिक्कत हो रही है, अभी मसूड़े फूल रहे हैं, दांतों में कैविटी या प्लार्क जमा है, तो आप इसे कुछ दिन लगातार आजमा सकते हो। इसके लिए आपको एक लहसुन की कली को धोकर और अच्छे से साफ कर लेना है। आप चाहें तो इसे पानी से भी धो लेना और उसके बाद में आपको ये चबाकर खाना है। चबाएंगे तो हल्का सा तीखा आपको लगेगा, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, इसको एक चिमटे से पकड़ लें और हल्का सा गैस के ऊपर आप सेक कर ले सकते हो। उसके बाद में क्या है, ये चबाएंगे आप तो ये ज़्यादा आपके मुंह में तीखा नहीं लगेगा, नहीं तो ये तीखा लगता है। और अगर आप इसे खा सकते हैं कच्चा, तो कच्चा खाना तो एकदम ही बेस्ट है दोस्तों, आप इसे खा सकते हो। खाने की बात ये रही, अगर आप इसे निगलना नहीं चाहते तो कोई बात नहीं है, आप सिर्फ इसे चबाकर इसका जो रस है ना अपने पूरे मुंह में घुमाइए, जिससे कि आपके मसूड़ों पे, दांतों पे ये लगेगा और आपके दांत मजबूत भी होंगे और जो मसूड़े फूलने की समस्या आपको हो रही है वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप देखना इसे कुछ सप्ताह, चार पाँच सप्ताह आप इसे लगातार आजमा कर देखना। जिनको मसूड़ों में दिक्कत है, कैविटी जमा है, प्लार्क जमा हो गया है, चबाकर पूरे मुंह में घुमाकर और थोड़ी सी देर कुछ खाना पीना नहीं, बाकी के चबाने के बाद में आप इस लहसुन को फेंक सकते हो। इसी के साथ दूसरा नुस्खा आपको और बता रही हूँ। कभी-कभी क्या होता है, मसूड़े जो फूल जाते हैं ना हमारे, तो हमें दांतों में चीज सी लगने लगती है, हमेशा ही जो है दर्द उसके अंदर बना रहता है। अगर आप ठंडा खाएंगे तो भी लगने लग जाता है और आप गर्म खाते हैं कुछ भी तो भी लगता है। अगर आपको भी ऐसी समस्या हो रही है तो आप ये नुस्खा भी आजमा सकते हो। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन नुस्खा आपके साथ में शेयर कर रही हूँ दोस्तों। इस नुस्खे के लिए आपको दो लौंग का इस्तेमाल करना है एक बार में। ये मैं आपको अंदाजे से बता रही हूँ। आप चाहें तो आप क्या करें, यहाँ पे एक बीस तीस लौंग लेकर उसका पाउडर बनाकर रख लेना, क्योंकि एक दो लौंग का पाउडर बनाना मुश्किल होता है। तो आप थोड़ी सी एक दो चम्मच लौंग लेंगे ना तो उसका पाउडर आसानी से बन जाएगा। उस पाउडर को आपको छान कर लेना है। मोटे जो टुकड़े होंगे ना, उनको आप सब्जी वगैरह बनाने के लिए, पुलाव वगैरह बनाने के लिए इस्तेमाल कर लें, लेकिन इसके लिए आपको बिल्कुल बारीक पाउडर ही लेना होगा, मोटे पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना है। पाउडर बनाने के बाद में आपको जो है पाउडर को एक डब्बे में भरकर रख लेना है, खुला ना छोड़े, नहीं तो इसमें धूल मिट्टी जाएगी। ढक्कन लगा कर रख लें और रोजाना आपको दो चुटकी लौंग का पाउडर लेना है। लौंग का पाउडर आप अपने हाथ पे रखना, ऐसा नहीं कि डब्बे में से ही लेते जाएं लगाते जाएं, नहीं, आप अलग से हाथ पे रख लेना। और जैसे सूखा मंजन करते हैं ना दांतों के ऊपर, इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा उंगली में लेकर आप इसे और अपने मसूड़ों पे मसाज कीजिए, दांतों पे मसाज कीजिए। आप चाहें तो ब्रश की सहायता से भी कर सकते हो, अंदर के जो दांत होते हैं, दाढ़ होती हैं उनके ऊपर। और इसको करने के बाद में दो चार मिनट, उसके बाद में आपको ये कम से कम दस मिनट तक अपने मुंह में इसी तरीके से छोड़ देना है। और मुंह को नीचे लटका के रखना, आप लार जो बनेगी मुंह के अंदर वो नीचे डालते रहना आप, तो इस तरीके से रखना। उसके बाद में आप नॉर्मल पानी के साथ में और कुल्ला कर सकते हो। ये ट्रिक भी है ना, आप कम से कम महीना भर लगातार आजमाना। इसके साथ साथ जिनके मसूड़े फूले हुए हैं, पायरिया हो गया है, पलार्क जमा है, उनको एक और आसान सा नुस्खा बता रही हूँ दोस्तों। उसके लिए आपको क्या करना है, नींबू तो सभी के घरों में होते हैं, नींबू का छोटा सा स्लाइस कट कर लेना, छिलके समेत आपको इसका इस्तेमाल करना है। कट करने के बाद में और उसको मुंह में रख के आप चबाना और नींबू का जो रस है ना वो पूरे मुंह में लगाना, आप दांतों पे, मसूड़ों पे थोड़ी सी देर रखना, उसको निगलना नहीं, बाद में आप थूक देना। बहुत काम का नुस्खा है। आप देखेंगे आपके मसूड़े एकदम ठीक हो जाएंगे, स्वेलिंग पूरी ठीक होने लगेगी, खून आ रहा है तो वो भी बंद हो जाएगा कुछ दिन में, और आपके जो मसूड़ों की सूजन है पूरी तरह से गायब हो जाएगी, मसूड़े एकदम ठीक हो जाएंगे। जब भी आपको लगता है ना इस तरह की समस्या आ रही है तो आप ये नुस्खे कुछ दिन, ऐसा नहीं कि एक दो तीन दिन में ही आप पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे, नहीं, देसी नुस्खे हैं, थोड़ा धीरे आराम करते हैं, कोई कोई नुस्खा थोड़ा सा धीरे ही आराम करता है। तो आपको क्या करना है, लगातार कम से कम महीना भर तो आजमाना है। उसके बाद में आपको लगता है अच्छे से फ़ायदा हो रहा है ना आपको, तो आप कुछ दिन और आजमा सकते हो। इसी के साथ जैसे किसी को लौंग के पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना है तो आपके घर में हल्दी और नमक तो सभी के घरों में रहता है, तो इसकी जगह पे आप मसूड़ों को ठीक करने के लिए बाई बादी पूरी हट जाती है, मसूड़ों की फूले हुए मसूड़े भी ठीक हो जाते हैं। लौंग पाउडर की जगह पे आप हल्दी और नमक का इस्तेमाल कर ले, थोड़ा सा सरसों तेल डालकर। तो बहुत सारे ऑप्शन मैंने आपको बता दिए हैं दोस्तों। और अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं ना, नुस्खे पसंद आते हैं, तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, क्योंकि बहुत ही काम के नुस्खे रहते हैं दोस्तों, और मैं वही नुस्खे आपके साथ शेयर करती हूँ जो नुस्खे पूरी तरह से फ़ायदा देने वाले होते हैं। कई बार कमेंट आते हैं कि हमने नुस्खा आजमाया हमें जो है इस नुस्खे से फ़ायदा नहीं हुआ, तो आप ऐसा ना समझे उसी नुस्खे से और जन को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। डिपेंड करता है, सभी की शरीर की तासीर अलग-अलग होती है, सभी की बॉडी अलग-अलग होती है। तो कभी-कभी क्या होता है, कोई कोई नुस्खा किसी किसी को फ़ायदा नहीं करता है, तो आप दूसरे नुस्खे आजमा कर देखिए और कुछ दिन आप लगातार आजमाइए, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। एक दो दिन में जल्दी फ़ायदा नहीं होता है इनसे, आपको तुरंत थोड़ा फ़ायदा लगेगा जो महसूस नहीं होगा, लेकिन लंबे समय तक आजमाएंगे तो पूरा फ़ायदा मिलेगा। और आपको कुछ चीज़ों का और ध्यान रखना है दोस्तों, जिनके मसूड़ों की दिक्कत है ना, उनको जो है ना रात को सोने से पहले ब्रश जरूर करना है। मुंह की सफाई रखना सबसे मेन होता है, सबसे मेन कारण होता है। जब आप अपने दांतों की साफ सफाई अच्छे से नहीं रखते हो तो उसके कारण ये सारी समस्याएं आने लगती हैं। हाँ, लेकिन कई बार क्या होता है, किसी किसी को डायबिटीज या दूसरी समस्याएं होती है ना, उनको भी अक्सर ये समस्या देखने को मिल जाती है। तो अगर आपको ऐसा है तो आप जो है अपने डॉक्टर की राय ले सकते हो। और साथ ही साथ ये घरेलू नुस्खे ऐसे हैं, इनको सभी अपना सकते हैं और इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। बेहद ही बढ़िया नुस्खे हैं दोस्तों। और जो हल्दी वाला नुस्खा है ना, वो तो आप जो छः सात साल के बच्चे होते हैं ना, हल्दी नमक और सरसों का तेल, इसका आपको कम से कम सप्ताह में तीन बार तो ज़रूर प्रयोग करवा देना चाहिए। बच्चों के लिए बेहद ही खास रहता है, आगे चल के बच्चों को कभी भी समस्याएं नहीं आती है मसूड़ों या दांतों से संबंधित। तो ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया हो ना तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना आपको हमारा नुस्खा कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।